Hello guys, welcome back to this channel. So friends, recently Chinese market में Redmi Note 13 Pro Plus smartphone launch हुआ था और अगर आप इस स्मार्टफोन का इंडिया में वेट कर रहे हो तो आज के इस वीडियो में हम Redmi Note 13 Pro Plus smartphone के कंफर्म डिटेल्स पर बात करेंगे। लाइक इस स्मार्टफोन में आपको क्या कुछ स्पेसिफिकेशन मिलेंगे, ये स्मार्टफोन इंडिया पे कब लॉन्च होगा और इसकी प्राइस क्या देखने को मिलेगी। सो वीडियो ज़रा सा भी पसंद आई लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर लो डेली ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियोज़ पाते रहने के लिए। सबसे पहले फ्रेंड्स बिल्ड क्वालिटी डिज़ाइन वगैरह के बारे में बात करें तो Redmi Note 13 Pro Plus smartphone का डिज़ाइन इस बार काफ़ी बढ़िया देखने को मिलता है और ये स्मार्टफोन गाइज आपको इंडिया में इस बार तीन कलर ऑप्शन के साथ देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पर फ्रेंड्स एल्यूमिनियम फ्रेम दिया गया है और आपको बैक और फ्रंट दोनों साइड पे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी। सो डेफिनेटली स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी सॉलिड रहने वाली है। और Redmi Note 13 Pro Plus smartphone इस बार 9 mm थिकनेस और 204 ग्राम वेट के साथ आता है। सो नो डाउट ये स्मार्टफोन थोड़ा हैवी होने वाला है, लेकिन फ्रेंड्स इस स्मार्टफोन का इन हैंड फील आपको काफी सॉलिड देखने को मिलेगा। एंड अब डिस्प्ले डिपार्टमेंट के बारे में बात करें तो Redmi Note 13 Pro Plus smartphone में 6.67 इंचेस का एक कर्व्ड ओलेड पैनल दिया गया है और इंटरेस्टिंग बात यह है कि यहाँ पर आपको T C L C seven twelve bit panel देखने को मिलेगा, जहाँ पर 68 बिलियन प्लस कलर्स का सपोर्ट देखने को मिलता है। और स्मार्टफोन में आपको 1.5 के रेजोल्यूशन मिलेगा और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको H D R ten plus Dolby Vision का सपोर्ट भी मिलने वाला है। तो अगर आप स्मार्टफोन के डिस्प्ले में कंटेंट वॉचिंग करोगे तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको डिस्प्ले के कलर्स काफ़ी शार्प और वाइब्रेंट देखने को मिलेंगे। और स्मार्टफोन में गाइज 120 हर्ट्ज की हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट का सपोर्ट भी दिया गया है, तो यहाँ पर आपको scrolling experience, app open and close animation काफ़ी स्मूथ देखने को मिलेंगे। और Redmi Note 13 Pro Plus smartphone में 1800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। सो अगर आप स्मार्टफोन में एच डी आर कंटेंट देखोगे और आउटडोर भी लेकर जाओगे तो यहाँ पर आपको विजिबिलिटी इंसेन देखने को मिलेगी। और Redmi Note 13 Pro Plus smartphone में इस बार अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी आने वाला है। इसके अलावा स्पेसिफिकेशन की बात करें तो Redmi Note 13 Pro Plus smartphone में गाइज इस बार आपको मीडियाटेक की तरफ से Dimensity 7200 अल्ट्रा प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि फोर एन एम फैब्रिकेशन पर आता है। तो यहाँ पर आपको बैटरी ड्रेन काफ़ी कम देखने को मिलेगा और स्मार्टफोन में परफॉर्मेंस भी आपको क्रेजी देखने को मिलने वाली है। बिकॉज फ्रेंड्स इसके बेंचमार्क स्कोर की बात करें तो ये हमें एट लाख तक देखने को मिल जाते हैं। तो डेफिनेटली आपको Redmi Note 13 Pro Plus smartphone में परफॉर्मेंस के अंदर कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ देखने को नहीं मिलेगा और स्मार्टफोन में आप हैवी से हैवी गेम को भी इजीली रन कर पाओगे। और Redmi Note 13 Pro Plus smartphone में इस बार आपको eight two fifty six G B I guess base variant देखने को मिलेगा और ये smartphone sixteen G B two fifty six G B top variant के साथ आने वाला है। बाकी स्मार्टफोन में L P D D R five RAM, U F S three point one storage देखने को मिलती है।
और Redmi Note 13 Pro Plus smartphone out of the box Android 13 based MIUI 14 पर आने वाला है। और यहाँ पर आपको फ्रेंड्स टू ईयर के मेजर ओएस अपडेट्स भी देखने को मिलेंगे। सो नो डाउट स्मार्टफोन में आपको परफॉर्मेंस सॉफ्टवेयर डिपार्टमेंट काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाएंगे। और गाइज स्मार्टफोन के कैमरा डिपार्टमेंट की बात करें तो यहाँ पर इस बार कोई भी अपग्रेड नहीं किया जाएगा, बिकॉज स्मार्टफोन में अगेन ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिलता है। और यहाँ पर फ्रेंड्स प्राइमरी कैमरा 200 मेगापिक्सल का दिया गया है, जहाँ पर सैमसंग का आइसोसेल एच बी थ्री सेंसर आता है और इसमें आपको ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। बट फ्रेंड्स यहाँ पर इमेज प्रोसेसिंग में इंप्रूवमेंट होने वाला है, तो कैमरा क्वालिटी स्मार्टफोन में आप बढ़िया एक्सपेक्ट कर सकते हो। और बाकी स्मार्टफोन में 8 megapixel ultra wide and 2 megapixel का यूजलेस सेंसर देखने को मिलता है। और स्मार्टफोन के रियर कैमरा से आप मैक्स फोर के थर्टी एफ पी एस तक वीडियो शूट कर पाओगे। यहीं पे अगर फ्रंट साइड सेल्फी की बात करें तो स्मार्टफोन में अगेन 16 मेगापिक्सल का typical centre punch hole selfie camera दिया गया है और इससे भी फ्रेंड्स आप फुल एच डी थर्टी एफ तक की मैक्स वीडियो शूट कर पाओगे। लास्ट में बैटरी लाइफ और चार्जिंग कैपेसिटी के बारे में बात करें तो Redmi Note 13 Pro Plus smartphone में गाइस 5000 एम एच की लार्ज बैटरी देखने को मिलती है और बड़ी बैटरी कैपेसिटी के साथ साथ स्मार्टफोन में प्रोसेसर भी काफ़ी ज़्यादा पावर एफिशिएंट रहता है, तो यहाँ पर आपको बैटरी बैकअप इंसेन देखने को मिलेगा। और बढ़िया बात यह है कि स्मार्टफोन को चार्ज करने के लिए आपको 120 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलने वाला है, जिससे फ्रेंड्स आप स्मार्टफोन को अराउंड 25 मिनट्स में फुल चार्ज कर पाओगे। बाकी कुछ अदर डिटेल्स के बारे में बात करें तो Redmi Note 13 Pro Plus smartphone में डुअल स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलते हैं, जहां पर डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी दिया गया है, तो यहां पर आपको साउंड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगी। और स्मार्टफोन में guys I R sensor, N F C Widevine L one का सपोर्ट भी आता है, तो आप नेटफ्लिक्स, अमेजोन प्राइम वीडियो वगैरह पे एच डी आर में कंटेंट एंजॉय कर पाओगे। और स्मार्टफोन में एक्स एक्सिस लीनियर मोटर दी गई है, तो हैप्टिक फीडबैक भी यहाँ पर आपको सॉलिड मिलेंगे। बाकी friends Redmi Note 13 Pro Plus smartphone में वाईफाई सिक्स ई और ब्लूटूथ वर्जन 5.3 का सपोर्ट भी दिया गया है, तो यहाँ पर आपको कनेक्टिविटी भी बढ़िया देखने को मिलेगी। एंड अब दोस्तों प्राइस पॉइंट के बारे में बात करें तो Redmi Note 13 Pro Plus smartphone Chinese market के अंदर ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ का लॉन्च हुआ है, जहां पर फ्रेंड्स उसका base variant twelve G B RAM two fifty six G B देखने को मिलता है। लेकिन इंडियन मार्केट में स्मार्टफोन आपको eight two fifty six G B base variant के साथ देखने को मिलेगा और इसकी प्राइस भी आपको स्लाइड ज़्यादा देखने को मिलेगी। और ये स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में आपको twenty eight thousand triple nine rupees तक देखने को मिलेगा। फाइनली दोस्तों लॉन्चिंग के बारे में बात करें तो जब भी कोई स्मार्टफोन चाइनीज मार्केट में लॉन्च होता है तो उसके वन या फिर टू मंथ्स के अंदर हमें इंडियन मार्केट में देखने को मिल जाते हैं। So definitely guys Redmi Note 13 Pro Plus smartphone Indian market में हमें नवंबर मंथ के स्टार्ट में देखने को मिलेगा। बट जब भी इसके रिगार्डिंग कोई भी ऑफिशियल कंफर्मेशन भी आता है तो आपको चैनल पर देखने को मिल जाएगा। सो फिलहाल दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। होपफुली आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और डेली ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड अपडेट्स के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।